आज हम लोग फिर से Sankhyatmakganga के साथ आपके सामने उपस्थित हैं। आज की Sankhyatmakganga में हम लोगों ने लिया है Sankhyatmakganga का एपिसोड नंबर 19, जिसमें हम अर्थ संग्रह की चर्चा करेंगे। अर्थ संग्रह प्रकरण ग्रंथ है, जैसे आपने तर्क संग्रह, तर्क भाषा, सांख्य कारिका, वेदांतसार इत्यादि को पढ़ा है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग संख्या से जुड़े हुए सवाल देखेंगे कि अर्थ संग्रह में संख्या में उत्तर किनका आता है ना। जैसे विधियां कितने प्रकार की होती हैं, नामधेय या अर्थवाद के प्रकार बताइए, अर्थात जिनका उत्तर संख्या में हो। ठीक है, तो Sankhyatmakganga का एपिसोड नंबर 19, जिसमें आज हमने विषय चुना है अर्थ संग्रह। तो आइए पहले थोड़ी सी अर्थ संग्रह के बारे में चर्चा कर लेते हैं, एक सामान्य चर्चा कि अर्थ संग्रह के लेखक लौगाक्षी भास्कर हैं, ये आप सब जानते हैं। लौगाक्षी भास्कर ने अर्थ संग्रह को लिखा है और अर्थ संग्रह मीमांसा दर्शन का प्रकरण ग्रंथ है। जैसे आपने तर्क संग्रह, न्याय मीमांसा, वो न्याय और वैशेषिक का प्रकरण ग्रंथ पढ़ा, जैसे वेदांत दर्शन का प्रकरण ग्रंथ वेदांत सार को पढ़ा है, जैसे न्याय का प्रकरण ग्रंथ तर्क भाषा को आपने पढ़ा है, ऐसे ही सांख्य दर्शन के प्रकरण ग्रंथ सांख्य कारिका को आपने पढ़ा है, वैसे ही अर्थ संग्रह मीमांसा दर्शन का एक प्रकरण ग्रंथ है। और मीमांसा के जो प्रवर्तक महर्षि जैमिनी, मीमांसा के प्रवर्तक जो हैं वो है महर्षि जैमिनी। तो जैमिनी के लिखे हुए मीमांसा दर्शन पर लौगाक्षी भास्कर ने अपना अर्थ संग्रह लिखा। और जैमिनी सूत्र की बात करें जो महर्षि जैमिनी ने लिखा है, जैमिनी सूत्र, उसमें 12 अध्याय हैं और 436 सूत्र हैं। 436 सूत्र और 12 अध्यायों में जैमिनी सूत्र लिखा गया है, जिसके लेखक महर्षि जैमिनी हैं। ठीक हो गया। अब थोड़ी सी और बात इस पे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चर्चा करेंगे। जैमिनी सूत्रों पर शबर स्वामी का शाबर भाष्य है, ध्यान रखिएगा। जो जैमिनी सूत्र महर्षि जैमिनी ने लिखा, मीमांसा सूत्र जिसे हम कहते हैं, तो जैमिनी सूत्रों पर भाष्य लिखा गया। वो भाष्य लिखने वाले शबर स्वामी हैं। अब चूंकि शबर ने भाष्य लिखा था, इसीलिए उनके भाष्य को हम शाबर भाष्य कहते हैं ना। शबरस्य इदम शाबरम, अर्थात जो शबर का है वो शाबर है। तो आपने देखा जैमिनी सूत्रों पर शबर स्वामी का आपने शाबर भाष्य देखा, और शाबर भाष्य पर प्रभाकर ने बृहति और लघ्वी विवरण नामक टीका लिखी। शाबर भाष्य देखिए, अब आपने देख ली ना, जैमिनी सूत्र, जैमिनी सूत्र पर शबर स्वामी का शाबर भाष्य और शबर स्वामी के शाबर भाष्य पर प्रभाकर गुरु ने बृहति तथा लघ्वी नामक टीका लिखी, बृहति तथा लघ्वी। और शाबर भाष्य पर ही प्रभाकर ने भी लिखा और शाबर भाष्य पर कुमारिल भट्ट ने भी श्लोकवार्तिक, तंत्रवार्तिक और टुप टीपा, टुप टीका नामक तीन ग्रंथ लिखे। ध्यान रखिएगा, शाबर भाष्य ये मीमांसा सूत्र यानी जैमिनी सूत्र का भाष्य है, जिस भाष्य को जिस भाष्य पर प्रभाकर ने बृहति और लघ्वी टीका लिखी, उसी शाबर भाष्य पर कुमारिल भट्ट ने श्लोक वार्तिक लिखा, तंत्रवार्तिक लिखा और टुप टीका लिखी। ये तीनों टीका ग्रंथ हैं। माने भाष्य पर प्रभाकर ने भी लेखनी चलाई और कुमारिल भट्ट ने भी। प्रभाकर ने बृहति और लघ्वी से इनकी व्याख्या की टीका लिखी और कुमारिल भट्ट ने श्लोक वार्तिक, तंत्रवार्तिक और टुप टीका से इन पर टीका लिखी। आगे लौगाक्ष भास्कर के पिता का नाम जो है वो मुदगल तथा पितामह रुद्र थे, ऐसा मिलता है। लौगाक्ष भास्कर के पिता का नाम मुदगल और पितामह का नाम रुद्र मिलता है। समय इनका सोलहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है। लौगाक्ष भास्कर का जो समय है वो सोलहवीं शताब्दी के आसपास का माना जाता है। इनके दो ग्रंथ प्राप्त होते हैं। किनके? लौगाक्ष भास्कर के। एक तर्क कौमी कौमुदी और एक अर्थ संग्रह। अर्थ संग्रह हम आपको लेकर आए ही हैं और इनका एक ग्रंथ तर्क कौमुदी भी है। कभी कभी पूछ लेता है कि लौगाक्ष भास्कर के अर्थ संग्रह के अलावा कौन सा ग्रंथ है, तो आपको तर्क कौमुदी कहना है। तर्क भाषा नहीं है ये, तर्क संग्रह भी नहीं है, तर्क कौमुदी अलग ग्रंथ है जो लौगाक्ष भास्कर का है। लौगाक्ष भास्कर ने अर्थ संग्रह भी लिखा और तर्क कौमुदी भी लिखी। सोलहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध लौगाक्ष भास्कर का समय है। लौगाक्ष भास्कर के पिता का नाम मुदगल और पितामह यानी बाबा जी इनके रुद्र थे। ठीक है, मीमांसा दर्शन को ही हम पूर्व मीमांसा, कर्म मीमांसा या धर्म मीमांसा के नाम से भी जानते हैं। जो मीमांसा दर्शन है जैमिनी का, जिस पर जैमिनी ने मीमांसा सूत्र या जैमिनी सूत्र लिखा, मीमांसा सूत्र को ही हम जैमिनी सूत्र कहते हैं। जैमिनी के लिखे होने के कारण इसे जैमिनी सूत्र या मीमांसा सूत्र आप कह सकते हैं। और आगे आप आएंगे तो मीमांसा दर्शन को ही आप पूर्व मीमांसा और वेदांत दर्शन को आप उत्तर मीमांसा कहते हैं, है ना। तो ये पूर्व मीमांसा माने मीमांसा और उत्तर मीमांसा माने वेदांत। ठीक, बारह अध्यायों में विभक्त होने के कारण इसे हम द्वादश लक्षणी भी कहते हैं। मीमांसा को, मीमांसा दर्शन को, जो मीमांसा दर्शन को हम पूर्व मीमांसा कहें, कर्मों की प्रधानता है इसमें, इसलिए कर्म मीमांसा भी कहते हैं। धार्मिक विवेचन होने के कारण इसे हम धर्म मीमांसा भी कहते हैं। कर्मकांड पर आधारित है इसलिए हम इसे कर्म मीमांसा कहते हैं। बारह अध्यायों में विभक्त है इसीलिए इसे हम द्वादश लक्षणी कहते हैं। ध्यान रखिएगा, बहुत बार सवालों में पूछता है कि द्वादश लक्षणी किसे कहते हैं, तो मीमांसा सूत्र को या जैमिनी सूत्र को, मीमांसा दर्शन को आप बारह अध्यायों में विभक्त होने के कारण हम इसे द्वादश लक्षणी भी कहते हैं। ठीक हो गया। रामानुज ने श्री भाष्य में मीमांसा को षोडशाध्यायी कहा है। रामानुज ने अपने श्रीभाष्य में मीमांसा को षोडशाध्यायी कहा है। देखिए क्या कहा है, षोडशाध्यायी।
अब हम लोग यहां से शुरू करते हैं Sankhyatatmakganga, जिसका आधार है अर्थ संग्रह। तो अर्थ संग्रह के ऐसे सवाल, ऐसी चर्चा जिनका उत्तर संख्या में आएगा, ठीक है। तो Sankhyatatmakganga का यह रहा आपका पहला सवाल। इसके पहले हम लोग थोड़ी सी अर्थ संग्रह और मीमांसा दर्शन पर आपका परिचय करवा रहे थे। वो मीमांसा दर्शन से थोड़ी बहुत आपका परिचय हो गया। प्रभाकर के कुछ ग्रंथ आपने देख लिए, कुमारिल भट्ट का ग्रंथ देख लिया, अर्थ संग्रह के जो लेखक हैं लोगाक्ष भास्कर, उनके तर्क कौमुदी और अर्थ संग्रह, ये दो ग्रंथ आपने देख लिया। पिता पितामह का नाम देख लिया। अब यहाँ सबसे महत्वपूर्ण विवेचन है भावना का। तो भावना शाब्दी भावना और आर्थी भावना से दो प्रकार की होती है, इसीलिए इसका उत्तर दो आया ना, संख्या में उत्तर आया। भावना कति प्रकार का, भावना कति यदि ऐसे पूछे तो अर्थ संग्रह में दो प्रकार की भावनाओं का विवेचन है भैया, एक शाब्दी भावना और एक आर्थी भावना। इसी को लिखा है साध्य विधा शाब्दी भावना आर्थी भावना चेती। आप अर्थ संग्रह डॉक्टर वाचस्पति उपाध्याय के पृष्ठ संख्या 18 में जाएंगे तो साध्य विधा शाब्दी भावना आर्थी भावना चेती ऐसा लिखा है। तो भावना के प्रकार पूछेगा तो आपको शाब्दी भावना और आर्थी भावना ऐसी दो प्रकार की भावनाओं की चर्चा करनी। अब शाब्दी भावना के तीन अंश बताए गए हैं, क्या? साध्य साधन और इति कर्तव्यता। इसी चीज को लिखा साच भावना त्रयम अपेक्षते, भावनांशत्रयम अपेक्षते, साच भावनांशत्रयम, त्रयम देख लो, त्रयम अपेक्षते, किम किम साध्यम साधनम इति कर्तव्यतांच। तो शाब्दी भावना के अंशत्रयम साध्य साधन और इति कर्तव्यता की चर्चा हो गई। ऐसे ही आर्थी भावना के अंशत्रयम है, साप्यंशत्रयम अपेक्षते साध्यम साधनम इति कर्तव्यतांच। साध्य साधन और इति कर्तव्यता भेद से आर्थी भावना के भी तीन, आ, तीन हिस्से हुए। तो साध्य भी चाहिए, साधन भी चाहिए, इति कर्तव्यता भी चाहिए। तो आर्थी भावना के भी अंश तीन है, साध्य साधन इति कर्तव्यता। शाब्दी भावना के भी तीन है, साध्य साधन और इति कर्तव्यता। पंक्ति लिखिए, साप्यंशत्रयम अंशत्रयम अंशत्रयम अपेक्षते साध्यम साधनम इति कर्तव्यतांच। हम जब वेदों के भाग में पहुंचेंगे तो पांच वेद के भाग बताए गए, पांच प्रकार की विधि, मंत्र, नामधेय, निषेध और अर्थवाद। ध्यान रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। विधि ये वेद का एक भाग है। वेद के भेदों में से विधि, मंत्र, नामधेय, निषेध और अर्थवाद। सचा विधि मंत्र नामधेय निषेधार्थवाद भेदात पंचविधा। ध्यान रखना, हम उसी प्रश्नों को ले रहे हैं जिनका उत्तर किसी न किसी प्रकार से संख्या में है। शाब्दी भावना की परिभाषा नहीं बताई, आर्थी भावना की परिभाषा नहीं बताई गई, सिर्फ हम उनकी चर्चा करते हैं भैया जिसमें जिसका उत्तर संख्या में आ रहा हो। तो आप देखिए संख्या में उत्तर आया ना, वेद के भेद पांच, ये पांच संख्या है। यहाँ लिखा भी है पंचविधा, पांच प्रकार के, सच विधि मंत्र, विधि मंत्र नामधेय निषेध और अर्थवाद भेदात पंचविधा। तो पांच प्रकार हुए, विधि मंत्र नामधेय निषेध और अर्थवाद, ये वेद के भेद हैं।
विधि का मुख्य रूप से विभाजन हम त्रिधा करते हैं, प्रधान विधि, गुण विधि और विशिष्ट विधि। और प्रधान विधि का लक्षण है तत्र ज्ञातार्थ ज्ञापको वेद भागो विधि, प्रधान विधि। आगे बढ़ेंगे तो गुण विधि का भी लक्षण देखते चलिए। यत्र कर्म, यत्र कर्ममा, कर्मम, कर्ममानंतरेण प्राप्तम तत्र तदुद्देश्येन गुणमात्रम विधत्ते, ये गुण विधि का लक्षण हुआ। विशिष्ट विधि का तत्र तो उभय प्राप्तम तत्र विशिष्टम विधित्ते, इस प्रकार का लक्षण इसमें किया गया है। विधि के प्रकार पूछे तो द्वितीय प्रकार से जो विधि का विभाजन होता है वो चतुर्धा होता है, उत्पत्ति विधि, विनियोग विधि, अधिकार विधि और प्रयोग विधि। देखिए लिखा है विधि चतुर्विधा। आपसे पूछे विधि के प्रकार तो सर्वप्रथम विधि को एक दो तीन तरह से विभाजित किया गया। उनमें सबसे प्रसिद्ध विभाजन है कि विधि के चार प्रकार बताए गए, एक उत्पत्ति विधि, एक विनियोग विधि, अधिकार विधि और प्रयोग विधि। लिखा है विधि चतुर्विधा, विधि चतुर्विधा, उत्पत्ति विधि, विनियोग विधि, अधिकार विधि और प्रयोग विधिश्चेति। तो विधि का चतुर्धा विभाजन हुआ, उत्पत्ति, विनियोग, अधिकार और प्रयोग के द्वारा विधि के प्रकार चार बताए गए। याग के दो रूप बताए गए, द्रव्य और देवता। ननु यागस्य द्वे रूपे द्रव्यम देवता च। याग के रूप दो बताए गए, एक द्रव्य और देवता। भाई द्रव्य होगा उसी को हम देवता को समर्पित करते हैं, तो याग द्रव्य और देवता भेद से याग के दो रूप बताए। ननु यागस्य द्वे रूपे, द्वे रूपे द्रव्यम देवता च। विनियोग विधि के प्रमाणों में छह प्रमाणों की चर्चा करते हैं, श्रुति, लिंग, वाक्य, प्रकरण, स्थान और समाख्या। श्रुति, लिंग, वाक्य, प्रकरण, स्थान और समाख्या भेद से विनियोग विधि के प्रमाण कभी-कभी आपसे परीक्षाओं में भी पूछता है कि विनियोग विधि कति प्रमाणानि, तो आपको षट प्रमाणानि लिखना है। श्रुति, लिंग, वाक्य, प्रकरण, स्थान और समाख्या, एतस्य विधेः सहकारी भूतानि षट प्रमाणानि, श्रुति, लिंग, वाक्य, प्रकरण, स्थान, समाख्या रूपाणि। लिखा है श्रुति, लिंग, वाक्य, प्रकरण, स्थान, समाख्या रूपाणि। तो एतस्य विधेः सहकारी भूतानि षट प्रमाणानि, छह प्रकार के प्रमाण बताए गए विनियोग विधि के, छह प्रमाणों की चर्चा हुई। आगे श्रुति के भेद हैं तीन, विधात्री, अविधात्री, विनियोक्त्री। विधात्री, अविधात्री, विनियोक्त्री, सा च त्रिविधा विधात्री, अविधात्री, विनियोक्त्री च। श्रुति के भेद तीन बताए गए भैया, विधात्री श्रुति, अविधात्री श्रुति, विनियोक्त्री श्रुति। तो सा च त्रिविधा, त्रिविधा को ध्यान रखना, क्योंकि हम लोग Sanskritganga पर आपसे बात कर रहे हैं। Sanskritganga माने ऐसे प्रश्न जिनका उत्तर संख्या में आ रहा हो। तो अर्थ संग्रह का हम लोग आज प्रकरण उठाए हैं, तो अर्थ संग्रह में उन प्रश्नों को ले रहे हैं जिनका उत्तर संख्या में आ रहा है। तो ये देखिए, संख्या विधात्री, अविधात्री, विनियोक्त्री, सा च त्रिविधा विधात्री, अविधात्री, विनियोक्त्री च। विनियोक्त्री श्रुति के प्रकार हैं तीन, विभक्ति रूपा, समाज विधान रूपा यानी एका विधान रूपा या एक पद रूपा लिखा सा पितृविधा विभक्ति रूपा, समाजाभिधान रूपा, एक पद रूपा चेती ना। तो विनियोक्त्री श्रुति जो यहाँ आप देख रहे थे, ये विनियोक्त्री श्रुति जो है, श्रुति के भेदों में वो जो विनियोक्त्री श्रुति का तीसरा भेद है, ऐसी विनियोक्त्री श्रुति के भी तीन प्रकार बताए गए, सा पितृविधा, विभक्ति रूपा, समाजाभिधान रूपा और एक पद रूपा चेती ना। तो विभक्ति रूपा, समाजाभिधान रूपा, जिसको एकाभिधान रूपा भी कहते हैं, एक पद रूपा, ये तीन प्रकार के भेद हैं विनियोक्त्री श्रुति के। और श्रुति तीन प्रकार की, विधात्री, अविधात्री, विनियोक्त्री। अविनियोक्त्री श्रुति के तीन प्रकार, विभक्ति रूपा, समाजाभिधान रूपा, एक पद रूपा। आइए प्रकरण के भेद आपसे चर्चा करते हैं। प्रकरण के भेद दो हैं भैया, महाप्रकरण, अवान्तर प्रकरण। तच्च प्रकरणम द्विविधम, क्या लिखा है? तच्च प्रकरणम द्विविधम महाप्रकरणम अवान्तर प्रकरणं चेति। महाप्रकरणम अवान्तर प्रकरणं चेति। तो आप देख रहे हैं तच्च प्रकरणम द्विविधम महाप्रकरणम अवान्तर प्रकरणं चेति। महाप्रकरण और अवान्तर प्रकरण भेद से प्रकरण के दो भेद हो गए। स्थान के भेद दो हैं, पाठ सादेश्य, अनुष्ठान सादेश्य। पाठ सादेश्य और अनुष्ठान सादेश्य भेद से स्थान के भेद कितने हैं? दो। देश सामान्यम स्थानम तद्विधम पाठ सादेश्यम अनुष्ठान सादेश्यं चेति। देश सामान्यम स्थानम, तो पाठ सादेश और अनुष्ठान सादेश्य भेद से स्थान के दो भेद आप देखते हैं। ये लिखा भी है तत् द्विविधम, क्या लिखा है? तत् द्विविधम पाठ सादेश्यम अनुष्ठान सादेश्यं चेति। देश सामान्यम स्थानम, ये स्थान की परिभाषा है। देश सामान्यम किम स्थानम, स्थानम कतिविधम द्विविधम, किम किम पाठ सादेश्यम अनुष्ठान सादेश्यं चेति। तो आप देख रहे हैं हम लोग नित्य सुबह आठ बजे और शाम को आठ बजे, पूरे एक साल का यह संकल्प है कि सुबह आठ और शाम आठ हम लोग आपके लिए कोई ना कोई नया पाठ अवश्य देंगे। तो रोज मिलेगा नया पाठ, एक सुबह आठ एक शाम आठ। इस धिया के साथ हम आपसे जुड़ते हैं। प्रतिदिन सुबह आठ बजे आप आएंगे तो कोई ना कोई नया पाठ चल रहा होगा इस यूट्यूब चैनल संस्कृतगंगा पर। और शाम को भी आठ बजे आप आएंगे। आठ बजे का समय चुना गया क्योंकि कोई लेट से लेट आदमी संस्कृत का आठ बजे सुबह उठना चाहिए और आठ बजे रात के पहले सोना नहीं चाहिए। तो सोना आपका अच्छा हो और जगना आपका अच्छा हो, संस्कृत से जगें और संस्कृत से सोएं, इस संकल्प के साथ हम लोग इस कार्यक्रम को शुरू किए हैं। आपको अच्छा लगा होगा तो निश्चित रूप से आप लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ताकि दुनिया को यह बताया जा सके कि संस्कृत के प्यार करने वाले, संस्कृत पर मरने वाले संस्कृत के दीवाने कितने हैं। तो मित्रों, मैं बात कर रहा हूं अर्थ संग्रह की। तो अर्थ संग्रह में पाठ सादेश के भी प्रकार बताए गए।
पाठ सादेश के दो प्रकार बताए गए, एक यथासंख्य पाठ, एक सन्निधि पाठ। तो पाठ सादेश्यम अपि द्विविधम यथासंख्य पाठः सन्निधि पाठश्चेति। पाठ सादेश्यम अपि द्विविधम यथासंख्य पाठः और सन्निधि पाठश्चेति। और समाख्या के भेद जाएंगे तो दो, एक वैदिकी समाख्या, एक लौकिकी समाख्या। साच द्विविधा वैदिकी लौकिकी च। समाख्या के भेद कितने हो गए? दो, वैदिकी समाख्या और लौकिकी समाख्या। साच द्विविधा वैदिकी लौकिकी च। ठीक, ये सब सवाल ऐसे हैं जिनका आपकी परीक्षा में नित्य प्रयोग होगा। विनियोक्त्री के अंग पूछे तो दो, विनियोग विनियोग विधि के अंग पूछे तो दो, सिद्ध रूप और क्रिया रूप। लिखा नीचे मूल दे रहे हैं, तान्यंगानि द्विविधानि, विनियोग विधि के तान्यंगानि द्विविधानि, सिद्ध रूपाणि क्रियारूपाणि चेति। तो कोई भी चीज जो आप ऊपर पढ़ रहे हैं उसका प्रमाण के साथ पढ़ें, मूल के साथ पढ़ें, मूल पाठ के साथ ही आपको आगे पढ़ना है। तो विनियोग विधि के अंग दो, सिद्ध रूप और क्रिया रूप ना। क्रिया रूप के भेद दो हैं, एक गुण कर्म और एक प्रधान कर्म, एक गुण कर्म और प्रधान कर्म। क्रिया रूपाणि च द्विविधानि गुण कर्माणि प्रधान कर्माणि चेति। क्रिया रूप के दो भेद बताए गए, एक क्या, गुण कर्म और प्रधान कर्म। तो क्रिया रूपाणि च द्विविधानि गुण कर्माणि प्रधान कर्माणि चेति। हर बार आपसे कुछ न कुछ पूछेंगे। सन्निपत्योपकारक के भेद तीन हैं। हम लोग चर्चा कर रहे हैं लौगाक्षी भास्कर द्वारा लिखे गए अर्थ संग्रह पर, और अर्थ संग्रह में भी उन प्रश्नों पर जिनका उत्तर संख्या में है। तो संख्यात्मक प्रश्नों की चर्चा हम आपसे कर रहे हैं। संख्यात्मक प्रश्नों में हम लोग सन्निपत्योपकारक के भेद देख रहे थे तीन, एक दृष्टार्थक, अदृष्टार्थक और दृष्टादृष्टार्थक। तच्च दृष्टार्थम अदृष्टार्थम दृष्टादृष्टार्थं चेति ना। देखिए ये ऐसी चीजें हैं ना, संख्या वालों को पहले आप पकड़ लीजिए, चूंकि हर बार सवाल कभी ना कभी पूछता है कि भैया न्याय के अनुसार प्रमाण कितने हैं, वेदांत के अनुसार प्रमाण कितने हैं, सांख्य में तत्व कितने हैं, न्याय के पदार्थ कितने हैं। तो संख्या में बहुत सारे सवाल होते हैं। कर्माणि कति विधानी ना, द्रव्याणि कति, इस प्रकार के प्रश्न हमेशा आपकी परीक्षाओं में आते हैं। तो कम से कम संख्या से जुड़े हुए सवालों को हम लोग यदि विषयवार पढ़ लेंगे, तर्क संग्रह का भी हम लोगों ने संख्यात्मक अध्ययन किया, तर्क भाषा का किया, अर्थ संग्रह का कर रहे हैं, इसे वेदांत सार का करेंगे। इसके बाद ना एक परिभाषा गंगा चलाएंगे जिसको लक्षण गंगा कहते हैं। उस लक्षण गंगा में केवल हम लोग लक्षण लक्षण पढ़ेंगे, जैसे अध्यारोप का लक्षण क्या है, अपवाद का लक्षण क्या है, द्रव्य किसे कहते हैं, पदार्थ किसे कहते हैं, अकॉर्डिंग जिनका भी लक्षण किया जा सकता है। लक्षणात्मक एक एक मन में है कि हम परिभाषा गंगा का एपिसोड आपको चलाएंगे। इस एपिसोड में सुबह आठ बजे और शाम आठ बजे सिर्फ वो चीजें जो हमारे लिए आवश्यक है। हाँ, हम लोग अर्थ संग्रह, वेदांत सार, तर्क संग्रह, तर्क भाषा, ऐसे पाठ बाई पाठ तो पढ़ते ही हैं। ये परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि भैया यदि आप ये संख्यात्मक गंगा पढ़ लेते हैं अर्थ संग्रह का या तर्क भाषा का, तर्क संग्रह का या काव्य प्रकाश का, जिनका भी तो संख्या से ही बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाती हैं। हर बार पूछता, काव्य प्रकाश में पूछता है कि विरोध के विरोध अलंकार के कितने भेद हैं, हैं? बहुत बार रूपक के भेद पूछता है, जिनके जिनके भेद हो सकते हैं भैया कितने भेदों में बटा है, हैं? काव्य प्रयोजन कितने, तो आप देखिए कितने वाला जिनका उत्तर संख्या में आता है वो सवाल परीक्षा में कभी ना कभी भेंटा ही जाते हैं। दो चार छह सवाल, सौ प्रश्नों में दो चार छह सवाल संख्या से जुड़े ही होते हैं। तो मुझे लगा क्यों ना इन पाँच छह सवालों को, चाहे वो काव्य प्रकाश से पूछ रहा हो, चाहे किसी दर्शन से पूछ रहा हो या किसी साहित्य से पूछ रहा हो, वो यही पूछ लेता है कि अभिज्ञान शाकुंतल में कितने अंक हैं, तो इसका भी तो उत्तर संख्या में आएगा। अभिज्ञान शाकुंतल के चतुर्थ अंक में कति श्लोका है, ऐसा बहुत बार सवाल पूछा है। किरातार्जुनीयम में कितने सर्ग हैं, उत्तर आएगा अट्ठारह सर्ग हैं। देखिए प्रश्नों, ऐसे प्रश्न जिनका उत्तर संख्या में आए, तो हम लोग Sankhyatmakganga का यह एपिसोड आपके सामने प्रस्तुत प्रस्तुत कर रहे हैं। और आज की बारी है अर्थ संग्रह की, और अर्थ संग्रह में हम लोग पहुंच चुके हैं सन्निपत्योपकारक के भेद। यदि कार्य आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित रूप से एक ऐसी घंटा दबा होगा और एक ऐसे भी घंटा लगा होगा। ये घंटा कहता है कि आपको अच्छा लगा और ऐसे कहता है कि आपको अच्छा नहीं लगा। दो में से कोई तो दबाइए, नहीं अच्छा लगा तो उसको दबाइए ताकि हम लोग और अच्छा करने की प्रेरणा मिले। देखिए डिसलाइक से कोई आदमी डिसलाइक हो नहीं जाता, डिसलाइक से उसको प्रेरणा मिलती है। यदि आप अधिक डिसलाइक करेंगे तो हम और उत्साहित होंगे, क्यों? क्योंकि और अच्छा करने की प्रेरणा मिलती है ना। बल्कि लाइक बटन ज़्यादा दबाएंगे वो हमारे लिए ज़्यादा खतरनाक होगा, हम सोचेंगे कि हम बड़ा अच्छा कर रहे हैं। तो इसलिए जब भी आपको कोई वीडियो पसंद आए तो दो में से एक आपको अवश्य करना चाहिए। तो डिसलाइक देख करके हम लोग और उत्साहित होकर के उसमें और वर्कआउट करते हैं और अच्छा मेहनत करेंगे और अच्छे से उस पर काम करेंगे ना। तो सन्निपत्योपकारक के भेद कितने हो गए भैया? तीन हो गए। आगे बढ़ेंगे तो क्रम के निर्णायक प्रमाण पूछेगा। क्रम के निर्णायक प्रमाण छह होते हैं, पिछली परीक्षा में पूछा गया था। श्रुत्यर्थ पाठ स्थान मुख्य प्रवृत्त्याख्यानि तत्र षट प्रमाणानि, यहां लिखा है तत्र षट प्रमाणानि। क्रम के निर्णायक प्रमाणों में छह प्रमाण हैं, श्रुतिक्रम, अर्थक्रम, पाठक्रम, स्थानक्रम, मुख्यक्रम और प्रवृत्तिक्रम ना। जो लोग मीमांसक होंगे, जो लोग मीमांसा पर रुचि रखते हैं, उन लोगों के लिए बड़ा सरल विषय है। पर जो लोग साहित्य के विद्यार्थी हैं, व्याकरण के विद्यार्थी हैं, जो लोग अभी दर्शन से नहीं जुड़े हैं, उन सब के लिए बड़ा कठिन विषय हो सकता है। पर कम से कम श्रवण संस्कार से बहुत कुछ हो जाता है। देखिए बच्चा जब पैदा होता है तो दस ग्यारह महीने बारह महीने तक नहीं बोल पाता है, क्यों? तब तक वो सुनता है। बारह तेरह महीने माने साल दो साल सुनता है, तब कुछ एक दो अक्षर बोलता है। ऐसे ही आप कम से कम ना बारह महीना बारह घंटे तो सुनिए, बारह मिनट तो सुनिए, तो कोई वीडियो सुन सुन करके भी बहुत संस्कार आपके मन में आता है ना। तो ये आ गया क्रम के निर्णायक प्रमाण पूछे तो षट प्रमाणानि तत्र षट प्रमाणानि श्रुति अर्थ पाठ स्थान मुख्य प्रवृत्त्याख्यानि। तो आप samas करके बोल, ओ, संधि कर देंगे तो श्रुत्यर्थ पाठ स्थान मुख्य प्रवृत्त्याख्यानि तत्र षट प्रमाणानि, श्रुतिक्रम, अर्थक्रम, पाठक्रम, स्थानक्रम, मुख्यक्रम और प्रवृत्तिक्रम, ये छह प्रकार से क्रम के निर्णायक प्रमाण आप जान रहे थे। अब श्रुति के भेद आ जाओ भैया, दो भेद हैं, एक केवल क्रम बोधक, एक क्रम विशिष्ट पदार्थ बोधक।
तत्र क्रम प्रवचनम श्रुति, ये श्रुति का लक्षण है। तत्र क्रम प्रवचनम श्रुति तच्चद्विधम केवल क्रम परम और तद विशिष्ट पदार्थ परम चेती ना। हमने अपनी सारी चीजें अर्थ संग्रह के डॉक्टर वाचस्पति उपाध्याय से लिया है, जो पृष्ठ संख्या 124 पर आप पहुंचेंगे तो ये परिभाषाएं आपको मिल जाएंगी। मूल कहाँ से है, किस पेज से है, ये दिखाने के लिए हमने ये नीचे लिख दिया है। स्रोत जिसे कहते हैं। श्रुति के दो भेद हैं भैया, केवल क्रम बोधक और क्रम विशिष्ट पदार्थ बोधक। श्रुति के भेद दो हैं, केवल क्रम का जो बोध कराए और जो पाठ्यक्रम के भेद। अभी देखिए हम लोग यहाँ पढ़ रहे थे भैया, श्रुति क्रम, अर्थक्रम, पाठ्यक्रम, स्थानक्रम, मुख्यक्रम, प्रवृत्तिक्रम। हाँ, तो क्रम के निर्णायक प्रमाण पढ़ रहे थे। अब इनमें आपने ये भी पढ़ा, देखिए श्रुति के भेद, तो ये दो यहाँ आ गया ना श्रुति, अब फिर श्रुति का भेद ये आपने पढ़ा। अब फिर यहाँ आ गए तो पाठ्यक्रम के भेद पढ़ रहे हैं, एक है मंत्र पाठ और एक है ब्राह्मण पाठ। मंत्र पाठ और सच पाठो द्विविधा, सच पाठो मंत्र पाठा ब्राह्मण पाठश्चेति। मंत्र पाठ ब्राह्मण पाठ किसके भेद हैं? पाठ्यक्रम के। या पाठ्यक्रम के कितने भेद हैं? दो भेद हैं। कौन कौन? मंत्र पाठ और ब्राह्मण पाठ। तो आपने देखा कि बहुत सारे कैसे सवाल बन सकते हैं, ये इसी तरह के सवाल बने, बने हैं कि मंत्र पाठः ब्राह्मण पाठश्चेति कस्य भेदाः, तो पाठ्यक्रमस्य भेदा, पाठ्यक्रमस्य कति भेदाः, द्विविधाः मंत्र पाठः ब्राह्मण पाठश्चेति ना। तो मंत्र पाठ और ब्राह्मण पाठ, जब मंत्रों का पाठ हो तो मंत्र पाठ और ब्राह्मण ग्रंथों का पाठ हो तो ब्राह्मण पाठ। ज्योतिषोम में पशु याग तीन तरह का, एक अग्निशोमी, सवनी और अनुबंध। ज्योतिषोम में त्रयः पशु यागाः मूल के साथ आए हैं, मूल के साथ ही हम आपको इसलिए कहते हैं, नहीं बहुत सारे लोग कहेंगे अरे सब ऐसे ही ऐसे मार देते हैं, गप हाँक देते हैं। तो देखो ये, ये संस्कृत हमारी लिखी हुई नहीं है, ये लौगाक्षी भास्कर ने लिखा है। लौगाक्षी भास्कर ने लिखा ज्योतिषोमे त्रयः पशुयागाः अग्निशोमीय सवनीय आनुबंध्यश्चेति, उसी की हिंदी है ये। ज्योतिषोमे पशुयाग तीन है भैया, एक अग्निशोमी, सवनी और आनुबंध्य। तो ज्योतिषोमे कति पशुयागाः, तो यहाँ उत्तर आ जाएगा ज्योतिषोमे त्रयः पशुयागाः, यही पंक्ति का उत्तर है। हाँ, के चते, तो अग्निशोमीय सवनीय आनुबंध्य ना। ज्योतिषोमे पशुयाग तीन है ब्रह्मा जी। आगे नियम विधि का लक्षण बताया, नाना साधन साध्य क्रियायाम एक साधन प्राप्ताव प्राप्तस्यापर साधनस्य प्रापको विधिर नियम विधि ना। अब वैसे ना मैं इन सब लोगों की, मतलब इन सब परिभाषाओं का एक अलग एपिसोड बनाना चाहता हूँ, जिसमें यही रहे भैया परिभाषा गंगा या लक्षण गंगा। क्या होगा कि जितने एक विषय ले लिया जाएगा, जैसे वेदांत सार ले लिया गया, तो वेदांत सार में जो परिभाषा, परिभाषा अध्यारोप क्या है, अपवाद क्या है, है?
अधिकारी किसे कहते हैं, विषय की क्या परिभाषा है, प्रयोजन किसे कहते हैं ना, तो केवल परिभाषा और उनका हिंदी आपसे बताएंगे ना। तो ऐसे ही अभी तो हम लोग केवल संख्या का उत्तर लिए हैं, ये दो चार परिभाषाएं सहजता से आ गई इसलिए लिख दिया गया। तो प्रमाणांतरेण प्राप्तस्य प्रापको विधि अपूर्व विधि, ऐसे ही वो रहेगा जो परिभाषा गंगा होगा, आगे अपूर्व विधि होगा, उसके बाद उसका मूल लक्षण होगा, फिर उसकी हिंदी होगी। तो ये चीजें आपको खोजना नहीं पड़ेगा, और कोई स्रोत बता देंगे भैया कि यहाँ से जाओ। बहुत समझाने में ना बड़ा देर लग जाता है, इसलिए परीक्षा की दृष्टि से कर रहा हूँ, इसे पढ़ा नहीं रहा हूँ, आपको मैटर आ दे रहा हूँ कि ऐसे पढ़ा जा सकता है, ऐसे प्रश्न आ सकते हैं, इन प्रश्नों को हमें जानना चाहिए। अच्छा, पहली ही बार यदि आप शास्त्रीय ढंग से बड़ा पढ़ाने लगेंगे तो लोग बड़ा बोर हो जाते हैं। जल्दी जल्दी आप बताते जाएंगे और सुनता जाएगा, दो बार सुन लेगा भाई, कोई वीडियो तीन बार सुन लेगा, चार बार सुन लेगा, क्या दिक्कत है। तो परीक्षा को ध्यान में रख करके मैं यह बात कह रहा हूं आपसे। और बाकी तो जब आप शास्त्र पढ़ना चाहते हैं, बड़े बड़े विद्वान हैं बनारस की धरती में, प्रयागराज की भी धरती में, ऐसे विद्वानों के पास जाइए, गुरु शुश्रूषया विद्या होता है, हैं? हाँ, पंक्ति भी पढ़ाने वाले लोग हैं। और आपके पास वक्त होगा मास्टर बनने के बाद तो आप आइए, मई जून में जब आपकी छुट्टी होती है तो यहाँ पंक्ति पाठ भी करेंगे, मिल के पढ़ेंगे, कुछ आप पढ़ेंगे कुछ हम पढ़ेंगे, सब लोग मिलजुल के पढ़ेंगे ना। तो ये अभी परीक्षा की दृष्टि से आपसे बात कर रहा हूं। नियम विधि की परिभाषा आपने देखी, अपूर्व विधि है, प्रमाणांतरेण प्राप्तस्य प्रापको विधि अपूर्व विधि ना। परिसंख्या विधि के दो भेद हैं भैया, एक श्रौती और एक लाक्षणिकी, दो भेद हैं परिसंख्या विधि के दो भेद। साच द्विविधा क्या लिखा है, का सा सा परिसंख्या, साच द्विविधा परिसंख्या श्रौती लाक्षणिकी चेती, श्रौती परिसंख्या और लाक्षणिकी परिसंख्या। तो श्रौती और लाक्षणिकी किसके भेद हैं? परिसंख्या के भेद हैं। और परिसंख्या विधि के कितने भेद हैं? दो भेद हैं। कौन कौन? श्रौती और लाक्षणिकी। ठीक है, इस प्रकार के सवाल आपसे पूछ सकता है। ठीक है, लाक्षणिकी परिसंख्या के तीन दोष बताए गए, एक श्रुत हानि, अश्रुत कल्पना, प्राप्त बाध। मूल लीजिए, दोषत्रयंच श्रुत हानि अश्रुत कल्पना प्राप्त बाधश्चेति। दोषत्रयंच श्रुत हानि पहला दोष है, फिर अश्रुत कल्पना दूसरा दोष है, फिर प्राप्त बाध ये तीसरा दोष है ना। तो अप्राप्त बाध होना चाहिए। शब्दनिष्ठ दोष दो हैं, श्रुत हानि और अश्रुत कल्पना, और अर्थनिष्ठ दोष है प्राप्त बाध। अस्मिंश दोषत्रये दोषद्वयं शब्दनिष्ठम प्राप्त बाधस्त्वर्थनिष्ठम इति दिक्। प्राप्त बाध दोष जो है वो अर्थनिष्ठ है और शब्दनिष्ठ दो प्रकार के दोष हैं, तीन दोष थे, श्रुत हानि और अश्रुत कल्पना। कोई दिक्कत? नामधेयत्व नामकरण के कारण चार हैं। मत्वर्थ लक्षणा के भय से नामधेयत्व नामकरण के कितने कारण हैं? चार। मत्वर्थ लक्षणा के भय से, वाक्य भेद के भय से, तत्प्रख्य शास्त्र से और तद तद्व्यपदेश। नामधेयत्वं च निमित्त चतुष्टयात्, नामधेयत्वं च निमित्त चतुष्टयात् मत्वर्थ लक्षणा भयात, वाक्य भेद भयात और प्रख्य शास्त्रात् तद्व्यपदेशाच्चेति ना। तद्व्यपदेश्ये तद्व्यपदेश से, तत्प्रख्य शास्त्र से, वाक्य भेद के भय से और मत्वर्थ लक्षणा के भय से। मत्वर्थ लक्षणा के भय से, वाक्य भेद के भय से, तत्प्रख्य शास्त्र से, तद्व्यपदेश से नामधेयत्व नामकरण के चार कारण हो सकते हैं। सही है, पढ़ते रहिए, आपको बहुत मजा देगा। बाधक के प्रकार बताएंगे दो। बाधक, बाधकस्य कति प्रकाराः द्विविधम, व्रत उपक्रम और विकल्प प्रसक्ति। तच्च बाधकम द्विविधम, तस्य व्रतमित्युपक्रमो और विकल्प प्रसक्तिश्च। तच्च बाधकम द्विविधम, तस्य व्रतम इत्युप-, इति उपक्रमो और विकल्प प्रसक्तिश्च। राइट है। बाधक के प्रकार दो हो गए। अर्थवाद के प्रकार दो हैं, विधिशेष निषेध शेष। सह द्विविधा विधिशेषो निषेध शेषश्चेति। अर्थवाद के प्रकार दो हैं, एक विधिशेष का, एक निषेध शेष का। सद्विधा विधिशेषो और निषेध शेषश्चेति। कोई दिक्कत? अर्थवाद का त्रैविध्य बताते हैं। अर्थवाद का त्रैविध्य तीन प्रकार से, गुणवाद, अनुवाद, भूतार्थवाद। बड़ा इंपॉर्टेंट है। अर्थवाद के तीन प्रकार, अर्थवाद के तीन प्रकार आप देखें हो ना, विधि, नामकरण, अर्थवाद इत्यादि हम लोग शुरुआत में पढ़े थे। उसी अर्थवाद का तीन प्रकार, एक गुणवाद है, एक अनुवाद है, एक भूतार्थवाद है। तो सह पुनस्त्रेधा सह अर्थवादः, हाँ, सह पुनस्त्रेधा विरोधे गुणवादः स्याद अनुवादो अवधारिते और भूतार्थवादस्तद्वा तद्धानादर्थम वादस्त्रिधा मतः। ये देखो त्रिधा मतः लिखा है, बोलो हाँ। तो फिर ये गुणवाद हो गया और यहाँ पर अनुवाद हो गया और यहाँ भूतार्थवाद हो गया ना। तो गुणवाद, अनुवाद, भूतार्थवाद, ये अर्थवाद के तीन प्रकार हैं ना। तो ये रहा मित्रों आज आपके लिए सुबह आठ और शाम आठ का जो संकल्प है, पूरे एक वर्ष का। पाँच सितंबर दो हज़ार इक्कीस से हम लोगों ने इस कार्यक्रम को शुरू किया है और पाँच सितंबर दो हज़ार बाईस तक इस कार्यक्रम को ले जाना है, यदि जीवित रहा भगवान यहाँ पर रखे रहे तो। और यह आठ बजे सुबह और आठ बजे शाम, कोई भी व्यक्ति सुबह आठ बजे के पहले उठ ही जाता है और शाम आठ बजे के पहले कोई सोता नहीं है। तो ये, ये सोच है, ये संकल्प है कि आपकी सुबह भी संस्कृत के साथ और शाम भी संस्कृत के साथ रोज आठ बजे। सुबह सुबह जब हमारा संस्कृत के साथ बीतेगा और शाम भी संस्कृत के साथ बीतेगी तो आपका कभी कुछ गड़बड़ नहीं होगा, आध्यात्मिक दृष्टि से भी और हाँ लौकिक दृष्टि से भी। दिन भी अच्छा रहेगा और रात भी अच्छा रहेगा। तो सुबह शाम आठ बजे आप इस वीडियो को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। जैसे आप सवेरे उठते ही फोन पकड़ने की आदत है ही आपकी, और रात में भी बिना फोन पकड़े नींद आती नहीं, तो जब फोन पकड़े तो कुछ ना कुछ आपको नया मिलता रहे इस सोच के साथ। फोन ना पकड़ो ये मेरा कोई भाव नहीं है, पर फोन पकड़ने में कुछ आपको मिले। फोन पकड़ने वैसे तो मिलता तो होगा, आप जिस चीज़ के लिए फ़ोन पकड़ते हैं, कोई गर्लफ्रेंड होगी, कोई मैसेज होगा, कोई फ़ोन होगा, कोई अपना फेसबुक देखता है, तो अपना फेस देखें, इसके बाद बुक देखें।
अपना फेस देखें फिर बुक देखें, ना कि फेसबुक देखें। तो अच्छा होगा कि आप इस इधर देखेंगे तो कुछ ना कुछ नया मिलेगा। हाँ, ये बुक है, ये ये डिजिटल बुक ही तो है और फेस आपका अपने पास है। तो बेहतर होगा कि हम फेसबुक, जब फेस देखना हो तो हम अपना फेस देखें। हमारे यहाँ है कि सवेरे सवेरे उठ करके हम लोग ऐसे देखते हैं, कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती, कहते हैं अपना चेहरा पहले देखना चाहिए। तो वो फेसबुक जो है, भारतीय संस्कृति में फेसबुक बहुत आगे बढ़ गया। वास्तव में भारतीय संस्कृति में फेस देखने की परंपरा फेसबुक से पहले थी। हम अपना फेस देखें और फेस देखने के बाद बुक देखें। तो अब हम लोग ना मोबाइल का फेसबुक तो जरूर देखते हैं, अपना फेस भी नहीं देखते और अपना बुक भी नहीं देखते, और फिर आपका फेस देखने लायक रह नहीं जाएगा गुरु। बेहतर होगा कि दुनिया आपका फेस देखे, इसलिए फेसबुक देखना छोड़ दो, वरना आप तो सबका फेस देखेंगे पर तुम्हारा फेस देखने वाला कोई होगा नहीं, तुम खुद नहीं होगे। तो बेहतर होगा कि हमें अपना फेस अच्छा लगे तो दुनिया को भी हमारा फेस अच्छा लगेगा, और आपका फेस दुनिया को तब अच्छा लगेगा जब आप दुनिया को कुछ दे रहे होंगे, समाज को कुछ दे रहे होंगे, संस्कृत को कुछ दे रहे होंगे। वरना सोना खाना पीना तो कुकुर भी करता है, सुअर भी करता है, मच्छरों तुम्हारा खून चूस करके अपना पेट भर लेता है। तो यदि ऐसे आप भी समाज का खून चूस रहे हैं तो किसी ना किसी दिन कोई थप्पड़ पड़ेगा और मच्छर की तरह जैसे मच्छर मर जाता है वैसे तुम हो मर जाई हो। तो भैया आज के लिए इतना ही। जहां भी रहें स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें और मस्त रहें। जो आदमी व्यस्त नहीं है वो कभी मस्त नहीं है, और जो आदमी व्यस्त और मस्त नहीं है वो कभी स्वस्थ नहीं है। तो ध्यान रखिएगा, इन तीनों का ये केवल कॉम्बिनेशन नहीं है, शब्दों का कॉम्बिनेशन मात्र नहीं है, ये दोनों, ये तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। स्वस्थता आपकी व्यस्तता और मस्ती पर डिपेंड है। यदि आपकी मस्ती गायब हुई तो सबसे पहले आपकी स्वस्थता गायब होगी। जो आदमी स्वस्थ है वही मस्त है, और जो मस्त है कौन? जो कि व्यस्त है। खाली हर टाइम जो बैठा है, जिसको टाइम टाइम नहीं पास होता, कहते चलो टाइम पास करें। अरे यार, तुम्हारा टाइम कैसा है कि तुम्हें पास करना पड़ता है। यहाँ तो टाइम मिलता नहीं कि कहाँ पास किया जाए, हर टाइम पास है। तो आप यदि टाइम को पास करते हैं तो टाइम भी किसी दिन आपको, हाँ, तो बेहतर होगा कि भैया समय की कीमत पकड़ें, पैसे से ज़्यादा और हर रिश्ते से ज़्यादा कीमती है आपका समय। तो मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी बातें आपको अच्छी लगी होंगी। तो इसी बात पर आप लाइक का बटन दबा देंगे और नहीं लाइक तो सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। ये चैनल आपको पूरे जीवन कुछ ना कुछ आपकी वैल्यू में, आपके व्यक्तित्व में कुछ नया जरूर ऐड करेगा, ताकि आपका समय मैं ले रहा हूं तो वह समय सार्थक हो, ये समय आपका सार्थक हो। आप इतनी देर तक वीडियो देखें, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन इससे ज़्यादा भी आप बहुत सारी ऐसी वीडियो देखते हैं जो आपके जीवन में जिसका कोई रोल नहीं होता, तो उस समय को भी आप बचाइएगा, वरना समय बहुत कीमती है। बस ये शब्द नहीं है, यदि आप जान सके तो जानिएगा। मित्रों, आज के लिए इतना ही। नमस्ते संस्कृताय।